सो uh, आज हम स्टार्ट करते हैं आयुर्वेद का अधिकरण, देखते हैं कि ये क्या होता है। सो, आयुर्वेद का अधिकरण उस सत्व आत्मा और शरीर के संयोग को ही पुमान पुरुष कहते हैं, ठीक है। तो सत्व आत्मा शरीर मैंने आपको बताया था कि वो क्या होता है। सत्व आत्मा शरीर बेसिकली त्रिदंड होता है, ओके। तो सत्व आत्मा शरीर क्या है आपका? त्रिदंड है, और त्रिदंड के जो संयोग होता है, ठीक है, हमारा सत्व मतलब कि मन, आत्मा और शरीर, इन तीनों का जो संयोग होता है वो हम त्रिदंड बोलते हैं उसको, हाँ, या फिर पुरुष भी कह सकते हैं, ठीक है। हम्म और ये त्रिधातु पुरुष होता है, इसको हम त्रिधातु पुरुष भी कहते हैं, या फिर आयुर्वेद का अधिकरण भी बोलते हैं, या फिर पुमान भी बोलते हैं, ठीक है। सपुमांस चेतनम तच तच तच्चाधिकरणम स्मृतम, ठीक है। तो यहाँ पे आपका लिखा हुआ है, और पुरुष भी इसको संज्ञा देते हैं। वही सत्व आत्मा और शरीर युक्त चेतना है, वही मिलित रूप से सत्व आत्मा शरीर इस आयुर्वेद शास्त्र का अधिकरण है। यहाँ पे सिर्फ यही दिया हुआ है कि चिकित्सा का विषय है सत्व आत्मा और शरीर, ठीक है, क्योंकि चिकित्सा कहाँ पे की जाती है? पुरुष पे ही की जाती है, ठीक है। तो अब हम आते हैं द्रव्य की गणना पे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, द्रव्य के बारे में देखते हैं। द्रव्य का श्लोक आप सबको याद होगा फर्स्ट ईयर से ही, ओके। सो द्रव्य का श्लोक क्या है? खाद्यन आत्मा मनः कालो दशाश द्रव्य संग्रह स इंद्रिय चेतनम द्रव्य निरेंद्रिय अचेतनम, ठीक है। तो ये आपका श्लोक हो गया। अब देखते हैं, ओके, थोड़ा सा श्लोक यहाँ पे ख़राब हो गया है, one minute, let me wrap this. हम देखते हैं इस श्लोक को, खाद्यन आत्मा मनः कालो दिशाश द्रव्य संग्रह, ठीक है। ख आदि, ख आदि मतलब, ख का मतलब होता है आकाश, ठीक है। तो ख से मतलब हो गया आपका आकाश, महाभूत, हाँ। फिर ख आदि मतलब आकाश आदि सारे महाभूत, हाँ। कौन कौन से? आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। इसके अलावा मन, इसके अलावा काल, दिशा, ठीक है, ये सब होते हैं द्रव्य संग्रह। कुल मिला के हो गए पांच आपके महाभूत हो गए, सॉरी हाँ, पांच आपके महाभूत हो गए, ठीक है। फिर मन हो गया, फिर काल हो गया, और फिर दिशा हो गई, ठीक है, और साथ में आत्मा हो गई, ठीक है। तो ये कितने हो गए आपके? नौ हो गए पूरे, ठीक है। तो ये द्रव्य कितने होते हैं? अगर कारण द्रव्य की आपको संख्या पूछेगी तो वो होते हैं नौ, ठीक है। स इंद्रिय चेतनम द्रव्यम निरेंद्रिय अचेतनम, इसका मतलब समझते हैं कि चेतन और अचेतन, इसको वापस से दो भागों में बांटा गया। चेतन द्रव्य जो होते हैं वो इंद्रिय युक्त होते हैं, स इंद्रिय होते हैं, ठीक है, उनमें चेतना होती है, वो लिविंग होते हैं, ठीक है। और आपके जो अचेतन होते हैं वो कौन से होते हैं? निरेंद्रिय वाले, ठीक है। निरेंद्रिय जिनकी इंद्रियां नहीं होती हैं, इंद्रिय युक्त नहीं होते हैं, वह कौन से होते हैं? अचेतन होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको द्रव्य की गणना बताई गई है, पर ये जो नौ है वो कौन है? आपके कारण द्रव्य है, ठीक है। कारण द्रव्य मतलब होता है बेसिक एलिमेंट्स। हाँ, एक मिनट, कारण द्रव्य क्या होता है मैं आपको बता दूं। कारण द्रव्य, इसका मतलब होता है बेसिक एलिमेंट्स। हाँ, इनसे मिलकर ही बाकी सारी चीज़ें बनती हैं। तो ये हमारे सबसे बेसिक जो होते हैं, जो द्रव्य कारण होते हैं, ठीक है, तो ये नौ चीज़ें, नौ बेसिक चीज़ें हो गई जिनसे बाकी सारी चीज़ें बनती हैं, ठीक है। तो नौ कारण द्रव्य हमारे ये हो गए। इसके अलावा कार्य द्रव्य भी होते हैं जो आपके नेक्स्ट पेज पे दिए हुए हैं। यहाँ पे देखो आपका एक टेबल दिया हुआ है, पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, आत्मा, मन, काल और दिशा, ठीक है। चेतन और अचेतन आपको एक बार कई सारे एग्जाम्स में चेतन और अचेतन पूछता है, इनमें से चेतन कौन कौन सा है। तो चेतन याद करने की आपकी बहुत ईजी सी ट्रिक है। सारे पंचमहाभूत आपको पता ही है, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, तो उसमें से आकाश माइनस कर दो, तो पंच महाभूत में से आकाश माइनस कर दो और आत्मा ऐड कर दो, तो ये आपका क्या हो गया, ये सारे चेतन हो गए, ठीक है। अचेतन कौन से हो गए, जो रेस्ट आपके बचे हुए हैं, इन सब के अलावा जो आपके बचे हो गए, मतलब आकाश जो है वो अचेतन वाली कैटेगरी में आ जाएगा, ठीक है। तो सारे पंचमहाभूत में से आपको आकाश हटा के आत्मा ऐड करनी है तो चेतन हो जाएगा। चेतन मतलब कि सौ इंद्रिय, इंद्रिय युक्त वाले, ठीक है, और निरेंद्रिय वाले आपके अचेतन में इसके अलावा जो बचे हैं वो सब आ गए, ठीक है। और द्रव्य कैसे होते हैं, दो टाइप के होते हैं, कारण द्रव्य और कार्य द्रव्य। आते हैं अब आगे देखते हैं कार्य द्रव्य के बारे में। हाँ ठीक है, यहाँ पे मिल गया, ठीक है। कार्य द्रव्य का ये पूरा टेबल दिया हुआ है, कार्य द्रव्य। हाँ, अब इसको हमने चेतन और अचेतन में डिवाइड किया। हाँ, फिर चेतन को दो में डिवाइड किया, बहिरंतस चेतन और अंतस चेतन में, ठीक है। मतलब बहिरंतस चेतन जांगम होते हैं जो मूवमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जांगम जो होते हैं, एनिमल्स होते हैं, वो वो क्या कर सकते हैं, हालांकि आपको पता है एनिमल्स और प्लांट्स दोनों ही लिविंग होते हैं, दोनों में चेतना होती है, पर जो जांगम वाले हैं, जो एनिमल्स हैं, वो मूव कर सकते हैं, तो वो बहिरंतस चेतन की कैटेगरी में आएंगे। अंतस चेतन जो मूवमेंट नहीं कर सकते, अंतस चेतन, वो आपके औद्भिद होंगे, मतलब आपके प्लांट्स हो जाएंगे। अब इसमें भी चार कैटेगरी है, जरायुज, अंडज, स्वेदज और उद्भिज, ठीक है। ये आपने पहले ही पदार्थ विज्ञान में अच्छे से पढ़ रखा है, तो इनको मैं डिटेल्स में नहीं बता रही हूँ क्योंकि कोई मतलब नहीं है, आपने ऑलरेडी पढ़ रखा होगा। सो हम इसके लिए आगे बढ़ते हैं। पदार्थ का ये बेसिक ही है। फिर आ, वापस से आपका औद्भिद में आते हैं वनस्पति विरुद्ध वानस्पत्य से और औषध, ठीक है। और अचेतन में आते हैं प्राकृत मतलब कि नेचुरल और कृत्रिम मतलब आर्टिफिशियल, ठीक है। तो ये आपका पूरा जो टेबल है वो कार्य द्रव्य का हो गया। अब हम गुण देखते हैं, गुण क्या होता है। ये चीज़ें बेसिक आपने पदार्थ विज्ञान में कर रखी है, इसीलिए मैं थोड़ा सा शॉर्ट जा रही हूँ, बट जो बेसिक चीज़ें आपको समझनी चाहिए वो मैं आपको बता के बताते हुए चल रही हूँ। ओके, नेक्स्ट है गुड़ के बारे में देखते हैं। यहाँ पे गुड़ को समझते हैं। इस ये छोटा सा आपको श्लोक का दिख रहा है, पर इसको आपको अच्छे से याद करना है क्योंकि इसमें सारे ही 41 गुण जो हैं वो आ गए हैं। कैसे कैसे हैं आप देखते हैं हम। सार्था, ठीक है, अर्थ के साथ, ठीक है। सार्था मतलब शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, हाँ, इन्हें हम अर्थ बोलते हैं, ठीक है। शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, ये पांच चीज़ें आ गई सार्था में, ठीक है।
फिर गुरुवादेव, बीस गुरुवादि गुण जो आपने पदार्थ विज्ञान में पढ़े थे वो, ठीक है, बीस गुरुवादि गुण अभी तक ये हो गए हमारे पाँच, फिर बीस गुरुवादि गुण हो गए। गुरुवादि गुण को गुण सॉरी गुरुवादि गुण के और भी नाम होते हैं, शारीरिक गुण या द्रव्य गुण, शारीरिक गुण या फिर द्रव्य गुण, ठीक है। ये आपको याद रखना है क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि वो गुरुवादी गुण के नाम से नहीं पूछेंगे, वो शारीरिक गुण या द्रव्य गुण के नाम से पूछ लेंगे, तो आपको याद होना चाहिए, हर तरीके से आंसर करना आना चाहिए। नेक्स्ट इज बुद्धि प्रयत्नांता, बुद्धि से स्टार्ट होके प्रयत्न पे ख़त्म होने वाले, ये कौन कौन से हैं? बुद्धि, सुख दुख, इच्छा द्वेष, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं बुद्धि, सुख दुख, इच्छा द्वेष और प्रयत्न, बुद्धि से स्टार्ट होके प्रयत्न पे ख़त्म होते हैं ये सारे, ठीक है। तो ये हमारे कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये छः हो गए। हाँ, बुद्धि प्रयत्नांता छः, गुरुवादी हमारे बीस, सार्था कितने हुए थे पाँच, और अपराधी गुण कितने होते हैं दस होते हैं, ठीक है, जिनका श्लोक अभी हम आगे देखेंगे। गुणाः प्रोक्ता ये होते हैं, ठीक है, हमारे पूरे गुण। हाँ, तो इनको आप पूरों को ऐड करोगे जब, एक मिनट, हाँ, जब सारे को ऐड करोगे तो आपको कितना टोटल मिलेगा, फोर्टी वन का टोटल मिलेगा, ठीक है। तो फोर्टी वन टोटल आपके बताए गए थे और ये चरक ने बताए थे गुण, किसने बताए थे, चरक ने। सबके आपको दूसरे नाम याद होने चाहिए जो इनके एडिशनल नाम यहाँ पे दे रखे हैं विमर्श में। तो हम देखते हैं, आ, देखो गुरुवादी गुण को हम शारीरिक या द्रव्य गुण कह सकते हैं, ठीक है। अब जो मैंने बुद्धि प्रयत्नांता बोला था उसको अध्यात्म गुण या फिर आत्मगुण कह सकते हैं, ठीक है। फिर परादि गुण देखते हैं, परादि गुण में परादि गुण को हम सामान्य गुण कह सकते हैं, ये संख्या में दस होते हैं, ठीक है। तो इनके जो दूसरे वाले नाम हैं वो भी आपको एट द सेम टाइम याद रखने हैं। नेक्स्ट हम श्लोका पे आते हैं। यहाँ पे विमर्श में श्लोका दिया हुआ है, वाग्भट वाला श्लोक जो आपने वाग्भट के टाइम पे याद किया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट श्लोक होता है, ठीक है। यहाँ पे मैं बस मार्क कर दे रही हूँ, आप भी मार्क कर लेना। गुरुमंद हिमसे सज्जन शांत मृदु स्थिरा गुणा ससूक्ष्म विचदा विंशति सभी पर्याया, ये आपका गुरुवादी गुण का श्लोक है। काफ़ी सारे लोगों को याद होगा, नहीं याद है तो याद करो क्योंकि काफ़ी बेसिक श्लोक है, ओके। और नेक्स्ट हम uh, देखो जो श्लोका बहुत बेसिक है वो आपको याद करते हुए चलना है, तो आपके लिए काफ़ी, क्योंकि ये पूरे बीस हैं, अगर आप श्लोका से याद कर लोगे तो सीधे बीस नाम आपको याद हो जाएंगे, बट अगर आप श्लोका के कोई ट्रिक से जाओगे तो शायद आपके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो दो दो के पॉइंट में याद करना है इसको, हाँ। जैसे कि गुरुमंद, गुरुमंद, हिमस्निग्ध, सुलक्षण सांद्र, मृदुस्थिरा, हाँ, गुणा ससूक्ष्म विशदा विंशति सभी पर्याय, हाँ, ये हो गए ये श्लोक का। फिर आपका परादि गुण का ये श्लोक है, परत्व अपरत्व युक्तिश्चंख्या संयोग एव च विभागश्च पृथकत्वं च परिणाम तथापि च, हाँ, और संस्कारो अभ्यास इत्ये गुण इत्येते गुणः प्रोक्ता परादया, ठीक है। तो ये वाला श्लोक और ये वाला श्लोक आपको लर्न करना है, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं समवाय पे, ठीक है। सॉरी, कर्म का लक्षण यहाँ पे दिया हुआ है, प्रयत्नादि कर्म चेष्टित मुच्यते। बहुत ही छोटा सा श्लोक है, ये श्लोक याद कर लेना है। इसका मतलब ये है प्रयत्न आदि के द्वारा की गई चेष्टा को कर्म कहते हैं। जो चेष्टाएं, जो भी मूवमेंट्स आप प्रयत्न द्वारा, प्रयत्न लगा के करते हो, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, प्रयत्नादि कर्म चेष्टा, चेष्टम इति उच्यते, ठीक है। अब यहाँ पे कई टाइप के कर्म बताए गए हैं, पांच टाइप के लौकिक कर्म बताए गए हैं, पांच टाइप के लौकिक कर्म, ठीक है, फाइव लौकिक कर्म। लौकिक कर्म आपको कभी कोई पूछे कितने होते हैं तो आपको बताने हैं पांच, ठीक है। और ये कौन कौन से होते हैं, उत्क्षेपण, अवक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमन, ठीक है। उत्क्षेपण, अवक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमन, ठीक है। हम्म, तो ये आ, आपने पदार्थ विज्ञान में कर रखा था, ठीक है, तो आप यहाँ पे उनको कर सकते हो ईजिली। इसके अलावा जब हम आगे जाएंगे तो हम कर्म के तीन भेद भी पढ़ेंगे, पर यहाँ पे आपको पांच भेद करने हैं जो आपके पदार्थ में दिए हुए थे, कणाद के अकॉर्डिंग, वैशेषिक दर्शन के अकॉर्डिंग, ठीक है, उत्क्षेपण, अवक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमन, ठीक है। एक बार इनका मीनिंग समझ लेते हैं कि क्या क्या है। उत्क्षेपण होता है जो ऊपर की तरफ चेष्टा करी जाती है, अवक्षेपण होता है नीचे की ऊपर, नीचे की तरफ करना। आकुंचन, हाँ, आकुंचन का मतलब होता है कॉन्स्ट्रक्ट करना, ठीक है। प्रसारण का मतलब होता है फैलाना और गमन का मतलब होता है कोई गतिशील क्रिया करना, गतिशील होने वाले कर्म करना। ये शॉर्ट में मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं समवाय पे, ठीक है। समवायो अपृथक भावो भूम्यादीनां गुणैर्मतः स नित्यो यत्र ही द्रव्यम न तत्र नियतो गुणः, ठीक है। ये आपका श्लोक हो गया। श्लोक का मतलब समझते हैं तोड़ तोड़ के। समवायो अपृथक भाव, अपृथक भाव मतलब जो चीज़ पृथक ना हो सके, हाँ, कोई चीज़ पृथक नहीं हो सकती तो उसे क्या बोलते हैं, अनसेपरेबल, ठीक है। अपृथक भाव का मतलब क्या है, बेसिकली अनसेपरेबल, ठीक है। किसी भी दो चीज़ का जो रिलेशन होता है वो समवाय संबंध कब कहलाता है, जब वो अनसेपरेबल हो, ठीक है। और जैसे ही हम उन दो चीज़ों को अलग कर दें उनका कोई एग्जिस्टेंस ना बचे, ठीक है। अगर एक घड़ा है, घड़े में से आप मिट्टी हटा दो तो घड़े का एग्जिस्टेंस नहीं रहेगा, ठीक है। एक कपड़ा है, कपड़े के जो फाइबर्स हैं वो हटा दो तो उसका एग्जिस्टेंस नहीं रहेगा, ठीक है। तो एग्जिस्टेंस तब अगर किसी उस कंपोनेंट के होने से ही उसका एग्जिस्टेंस है, मतलब क्या है, उसका मतलब है उन दोनों के अंदर समवाय लक्षण है, ठीक है, सॉरी समवाय संबंध है, हाँ, अनसेपरेबल। फिर यहाँ पे अपृथक भावों का आप मतलब समझ चुके हो। स नित्यो यत्र ही द्रव्यम, स नित्य संबंध, नित्य संबंध का मतलब क्या होता है, जो हमेशा रहेगा, कभी टूटेगा नहीं, ठीक है। तो समवाय के बारे में हमें दो चीज़ पता चली, एक तो वो अपृथक भाव होता है, हाँ, और नित्य होता है, ठीक है। यहाँ पे एक बार पढ़ लेते हैं, पृथ्वी आदि द्रव्यों के साथ गुणों का अपृथक भाव ही सम-, समवाय होता है, ठीक है। पृथ्वी आदि द्रव्यों के साथ गुणों का अपृथक भाव, मैंने आपको बताया था पहले के लेक्चर्स में ही कि, आ, पृथ्वी के साथ, हाँ, द्रव्यों का सॉरी पृथ्वी आदि द्रव्यों के साथ गुणों का, कोई भी द्रव्य है उसके साथ एक गुण होता है, अटैच होता है, गुण द्रव्य के साथ समवाय संबंध से रहता है, ठीक है। देखो मान लो द्रव्य की एग्जाम्पल में आप ले लो आम, ठीक है, एक आम है, एक मिनट, एक आम है, ये क्या है, ये एक द्रव्य है, उसका कौन कोई गुण होगा, ठीक है। मान लो आम एक रसायन की तरह काम कर रहा है, ठीक है, तो रसायन क्या है, वो उसका एक गुण है, ठीक है। तो आपको पता चल गया कि ये जो द्रव्य है रसायन गुण इसके साथ हमेशा रहने वाला है, तो ये एक समवाय संबंध है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से याद रखना है यहाँ पे। अब हम आगे बढ़ते हैं, समवाय संबंध I hope आपको सबको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे भी एक विमर्श में श्लोक दे के रखा है, अयुत सिद्धि नाम, ठीक है। अयुत सिद्धि किसके लिए हो, ये भी अनसेपरेबल रिलेशनशिप के लिए यूज़ हुआ है, ठीक है। तो अयुत सिद्धि हम तीन वर्ड्स ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, दो वर्ड्स हमने पहले पहले क्या पढ़े, अपृथक भावों पढ़ा, फिर नित्य पढ़ा, और अभी हम पढ़ रहे हैं अयुत सिद्धि, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है। अयुत सिद्धि का मतलब होता है अपृथक भूत, अतीन्द्रिय भी होता है। अब देखते हैं अतीन्द्रिय का मतलब क्या होता है। जो समवाय संबंध है वो अतीन्द्रिय भी होता है। अतीन्द्रिय का मतलब आँखों से नज़र नहीं आएगा, उन दोनों का जो रिलेशनशिप है वो आँखों से नज़र नहीं आएगा, ठीक है। तो ये चार चीज़ें जो मैंने आपको टर्म्स बताए हैं वो टर्म्स रिपीटेडली पूछे जाते हैं कि ये किसके लिए यूज़ हुए हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि ये समवाय के लक्षण हैं, ठीक है। अब द्रव्य का लक्षण पढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है द्रव्य। मैं श्लोकास के थ्रू ही ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको समझा रही हूँ ताकि आपको श्लोका समझ में आए, उनको पढ़ना समझो आप, ठीक है। द्रव्य का लक्षण देखते हैं। यत्राश्रिता कर्म गुरा कारण यथ तद द्रव्यम, ठीक है। जिसमें कर्म और गुण आश्रित रहते हैं और जो कर्म और गुण का समवाय कारण है उसे द्रव्य कहते हैं। मतलब कर्म और गुण हमेशा उस पर जिसमें आश्रित रहते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको आम वाला एग्जाम्पल दिया ही था कि ठीक है कि आम जो है वो एक द्रव्य है, उसमें एक कोई गुण होगा और वो एक पर्टिकुलर कर्म करता होगा, ठीक है। तो वो चीज़ जो है वो दोनों चीज़ हमेशा आश्रित रहती हैं, कैसे, समवाय कारण होती हैं। हाँ, द्रव्य में समवाय द्रव्य के साथ समवाय संबंध से कौन रहता है, कर्म रहता है और गुण रहता है, ठीक है। बस ये चीज़ लिखी है, यत्र आश्रिता कर्म गुणा, यत्र आश्रिता कर्म और गुण, हाँ आश्रित रहते हैं किस पे, द्रव्य पे, कौन से रिलेशन से, समवाय रिलेशन से। बस यही बताया गया है इस पूरे श्लोका में, ठीक है। श्लोका से चीज़ें पढ़ोगे तो बहुत सिंपल हो जाएंगी आपके लिए। नेक्स्ट आते हैं, यहाँ पे भी कुछ विमर्श में श्लोका दिए हुए हैं दूसरे आचार्यों के, ठीक है। रसादीनाम पंचानाम भूतानाम यद आश्रय भूतम तद द्रव्यम, ये भाव प्रकाश ने बताया है। इन्होंने पांच चीज़ें बता दी हैं, ठीक है। चरक और सुश्रुत ने बताया है कि मेनली कर्म और गुण समवायी संबंध से रहते हैं द्रव्य के साथ, ठीक है। यहाँ पे सुश्रुत का देखो क्रिया गुणवत, इन्होंने भी क्रिया को और गुण को दो चीज़ों को बताया। तो चरक ने और सुश्रुत ने, इन दोनों ने क्या बताया है कि आ, कर्म और गुण समवाय संबंध से रहते हैं द्रव्य के साथ।
पर जो आपका श्लोक है भाव प्रकाश का, इसमें इन्होंने बोला है कि रस, गुण, वीर्य, विपाक, प्रभाव, ठीक है, विपाक, प्रभाव, ये पांच चीज़ें जो हैं ये सारी चीज़ें द्रव्य में रहती हैं, द्रव्य में आश्रय रह-, आश्रित रहती हैं, ठीक है। कौन कौन? रस, गुण, वीर, विपाक, प्रभाव। आपने आप ऑलरेडी अष्टांग में या फिर क्रिया में ये सब टर्म्स पढ़े हुए होंगे, रस, गुण, वीर, विपाक, प्रभाव। तो इनके बारे में मैं, मुझे बताना, मुझे ऐसा नहीं लगता, मुझे लगता है कि बेसिक चीज़ें आपको पता होंगी, ठीक है। तो भाव प्रकाश ने ये बोला है, बस ये थोड़ी सी विमर्श की चीज़ थी आपके बेसिक नॉलेज के लिए, ठीक है।